आकास भूमे न्यूज वाश्टिय समाचार पत्रव वेब न्यूज चैनल इनिडर पत्रकारिता की एक अनोखी छलक ठानाध्यक्स सुरियामा ने बैंक के गाड को लगाई कड़ी फटकार बोले छोड़ दो नौकरी खबर जनपत भदुही के बलाक अभूली से है जहां सनिवार को स्टेट बैंक आफ इंडिया साखा अभूली में सुरक्षा जायजा लेने पहुचे सुरियामा ठानाध्यक्स जैफ्रकास यादो ने बैंक के में गेट पर उपस्थित गाड को कड़ी फटकार लगाई दरसल मामला यह था कि जब थानाध्यक्स साहब रूटीन जाज के लिए बैंक पहुचे तो गाड साहब मोबाइल में वाटसप चला रहे थे थानाध्यक्स ने कहा कि यदि कोई वारदात हो जाती है तो इसके लिए कौन जिम्मेदार होगा बताते चलें कि अकसर बैंक में लगाए गए सुरक्षा गाडों की मनमानी से ग्राहकों के साथ दुरघटनाएं होती रहती है थानाध्यक्स साहब ने गाड से कहा कि यदि नौकरी नहीं करनी है तो नौकरी छोड़ दो ऐसे बहुत से लोग हैं जिने वास्तों में नौकरी की जरुरत है कम से कम वह अपना काम इमानदारी से तो करेंगे हैरानी की बात तो यह रही कि गलती करने के बावजूद भी बैंक में तैनाध सुरक्षा गाड अपनी गलती मानने के लिए तयार नहीं हुआ थानाध्यक्ष साहब ने इसकी सिकायत बैंक मैनेजर से की उन्होंने कहा कि यह आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि गेट पर लगाया गया सुरक्षा गाड अपनी ड्यूटी ठीक से निभा रहा है या नहीं इसकी जाज करें क्योंकि यदि कोई हाथसा होता है तो गाड साहब तो मोबाइल में वेस्त है ऐसे में एका एक वे सुरक्षा कैसे कर पाएंगे वहीं थानाध्यक्ष महोदय ने बैंक के बाहर बिना लौक वाली मोटर साइकलों के मालिकों से कहा कि अपनी गाड़ी जब भी कहीं खड़ी कर करते हैं तो लाग अवश्य लगाएं जिससे आपके वहान की सिरुक्षा हो सके बैंक परिसर में उपस्थित लोगों ने थानाध्यक्ष महोदय के इस कदम की तारीफ की जनपत भधुही से सुरेश कुमार मिसरा की रिपोर्ट लाल बटन दबा कर चैनल को सबस्क्राइब करें तथा घंटी का बटन अवश्य दबाएं ताकि सभी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे आप अपने आसपास होने वाली घटनाओं की जानकारी हमें नीचे लिखे नमरों पर दे सकते हैं आप हमें इमेल भी कर सकते हैं